जय हिंद साथियों, मैं हूं वीरू वीरेंद्र और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel army and government Taiyari official YouTube channel पर। जी हां दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी BARC के द्वारा एक नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कंप्लीट जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। आपकी जो भर्ती है वो भाभा एटॉमिक अनुसंधान यानी रिसर्च के सेंटर के द्वारा निकाली गई है। कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं कि आपकी भर्ती है वो किन किन पदों पर निकाली गई है, कौन कौन इसमें आवेदन कर सकता है और आपके आवेदन है वो कब से कब तक रहने वाले हैं, आवेदन फीस कितनी है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी है और एज लिमिट कितनी है। कंप्लीट जानकारी मैं आपको वीडियो में उपलब्ध कराने वाला हूं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलो दोस्तों, वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करते हुए मैं आपको जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर आपको ले चलता हूं। स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ गए हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो कंप्लीट देखिएगा तभी आपके सारे डाउट है वो यहाँ पर क्लियर होने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आपकी जो भर्ती है वो government of India department of atomic energy Bhabha atomic research centre के द्वारा निकाली गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो भी जीरो दो दो हज़ार बाईस एन आर बी के द्वारा यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर जो आपके ऑनलाइन आवेदन है यहाँ पर कौन कर सकते हैं, कंप्लीट जानकारी मैं देने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपकी जो भर्ती है वो यहाँ पर किन किन पदों के लिए निकाली गई है और आपकी जो भर्ती है वो कल्पक्कम यहाँ पर देख सकते हैं तारापुर और मुंबई, इन यहाँ पर जो आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है। यानी अगर आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यूक्लियर रिसाइकल बोर्ड जिसे एनआरबी बोला जाता है शॉर्ट में, एट कल्पक्कम और तारापुरा एंड मुंबई में आपकी यहाँ पर जॉब लोकेशन रहने वाली है। आपकी जो भर्ती है वो आपको स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड के पदों पर जो ग्रुप सी की भर्ती है वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर आपको यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले मैं बात करूं आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर आप मिनिमम दसवीं पास होनी चाहिए। अगर आपने दसवीं पास कर रखी है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपको मैक्सिमम जो आपके परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं अस्सी वर्ड पर मिनट आपकी इंग्लिश में टाइपिंग भी होनी चाहिए अगर आप स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड के लिए आवेदन करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो वैकेंसी है वो केवल दसवीं पास के लिए रखी गई है और कुछ पद आपके ऐसे हैं जहाँ पर आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की भी जरूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ आपकी एज लिमिट की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपकी एज लिमिट है वो मिनिमम अठारह से सत्ताईस साल के बीच रखी गई है। यानी अगर आपकी एज लिमिट अठारह से सत्ताईस साल के बीच है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, जिसमें सरकार के रिजर्वेशन रूल्स के अनुसार S C, S T, O B C को यहाँ पर आयु में छूट देखने को मिलने वाली है। पे स्केल की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपकी शुरुआती सैलरी है वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर अगर यहाँ पर आपकी जो सैलरी है वो उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपकी रखी जाएगी। यहाँ पर दोस्तों मैं बात करूँ, यहाँ पर देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन का यहाँ पर बताया गया है। इससे पहले मैं बात करूँ आपकी जो दो नंबर वैकेंसी है वो driver ordinary grade group C की वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर भी आप मिनिमम दसवीं पास होने चाहिए और दसवीं पास के साथ साथ आपके पास तीन साल का जो है वो लाइसेंस होना चाहिए और आपको लास्ट छः ईयर्स का जो हैवी ड्राइवर के साथ साथ आपको इसका नॉलेज होना चाहिए, यानी ड्राइवर का आपको नॉलेज होना चाहिए और आपके पास तीन साल पुराना लाइसेंस होना चाहिए। यहाँ पर भी जो आपकी एज लिमिट है वो मिनिमम अठारह से सत्ताईस साल के बीच रखी गई है, जिसमें सरकार के रिजर्वेशन रूल्स के अनुसार S C, S T, O B C को यहाँ पर आयु में छूट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर जो आपकी बात करूँ केवल दसवीं पास है, जहाँ पर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट वगैरह की जरूरत नहीं है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो आपकी वैकेंसी है वो वर्क असिस्टेंट की वैकेंसी है जो ग्रुप सी की है। यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर आपको 72 वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है मिनिमम दसवीं पास रखी गई है, यानी अगर आपने दसवीं पास कर रखी है तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर जो आपकी एज लिमिट है वो मिनिमम 18 से 27 साल के बीच रखी गई है, जिसमें सरकार के रेजोल्यूशन रूल्स के अनुसार S C, S T, O B C को यहाँ पर आयु में छूट देखने को मिल जाएगी। पे स्केल की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलने वाली है, शुरुआती सैलरी आपकी अठारह हज़ार रुपये रहने वाली है। यहाँ पर दोस्तों मैं बात करूँ, यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन है वो पहले आपका इसमें एग्जाम होगा, उसके बाद आपका जो कंप्लीट है वो प्रोसेस यहाँ पर चलने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूँ आपकी जो यहाँ पर जो एग्जामिनेशन फीस है वो कितनी रहने वाली है, तो यहाँ पर मैं बता दूँ आपकी जो एप्लीकेशन फीस है वो मात्र सौ रुपये रखी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच नंबर पॉइंट पर अगर आपकी यहाँ पर जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वर्ग से आते हैं तो आपको सौ रुपये आवेदन फीस देना होगा, जबकि एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और वुमेन यानी महिला और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर कोई भी आवेदन फीस नहीं रखा गया है। और यहाँ पर मैं बात करूँ, यहाँ पर देख सकते हैं जनरल आपकी जो कंडीशन है यानी आपके ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक भरे जाएंगे, तो यहाँ पर बता दूं आपको जहाँ पर केवल यहाँ पर आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा, ऑफलाइन आवेदन यहाँ पर आपका मान्य नहीं होगा। यानी आप इसमें आवेदन है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके जो ऑनलाइन आवेदन है एक जुलाई 2022 से लेकर 31 जुलाई 2022 तक आपके ऑनलाइन आवेदन भरने वाले हैं, यानी एक महीने चलेगा। तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जब भी इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे उसका आपको फॉर्म कैसे भरा जाता है, यानी आप अपने मोबाइल से, लैपटॉप में, कंप्यूटर से खुद फॉर्म कैसे भर सकते हैं, उस पर भी मैं आपको एक कंप्लीट वीडियो बनाकर प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आपको तीन ग्रेड पर पोस्टें मिलने वाली है जो ग्रुप सी की भर्ती है, जिस पर मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है। ड्राइवर की, वर्क असिस्टेंट और स्टेनो की आपको भर्ती देखने को मिल जाएगी। यानी दोस्तों अच्छी खासी वैकेंसी है, आपको इसमें जरूर आवेदन करना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों बता दूं, ऐसी वैकेंसियों की जानकारी पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर फॉर्म कैसे भरे जाते हैं, इंडियन ARMY, एयरफोर्स और भारत की सभी भर्तियों की जानकारी सबसे पहले उपलब्ध कराई जाती है। तो चलो दोस्तों, ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट, और ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।